एको निया कुनो फिलिम निकलाओं में बाका बंदूग निकला है एनिमाल अरे उसका एको गाना हमको कुनो बेजा कि सुनो देखो बड़ी तीज गुस्सा लगा हमको उ क्या रहा है तुझे कुछ भी हुआ तो सारी दुनिया जला देगे अरे बाप का दुनिया है और हम लोग क्या की है भाइज दोस्तों खांसर के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे खांसर कितनी बड़ी पर्सनेलटी है और सोशल मीडिया पर उनके तमाम वीडियोस भी वाइरल होते रहते हैं वह बहुसी बाते कहते हैं और बहुसी शिक्षा वाली बाते कहते हैं कुछ बाते ऐसी कह जाते हैं जिनकी वजहेसे वह का दुद्रोल भी हो जाते है दोस्तों हाली में उन्होंने एक statement देजा लिए है अनिवल के उस सौंग को लेकर जो है अपने बाप बेटे के प्यार को दल्शा रहा है काफी बड़े लेवल पर यानि दुनिया जला देंगे जी हाँ दोस्तों और उनने कहे डाला है कि बई ऐसे कैसे दुनिया जला दोगे किसी के बाप की दुनिया आए कि तुमारे बाप की दुनिया जला दोगे जी हाँ दोस्तों वीडियो पूरा देखे और बताता हूं पूरी की पूरी कहानी कि क्या और क्यूं कहा खान्सर ने और किस वज़े से कहा दोस्तों आप लोग जानते हैं आइनिमल की रिलीजिंग से बाद से आइनिमल को काफ़े जादर ट्रोल करा जा रहा है मूवी अच्छी खासी सक्सेस्फुल हो गई है बट यहां पर जो ट्रोलर्स है वो लगातार मूवी को ट्रोल करने में लगे हुए इसी दोरान आप कूद पड़ें जंग में हमारे खांसर जी हां दूस्तों यह खांसर वो ही है जो काफी बड़े लेवल पर लोगों को शिक्षा परदान करते हैं और काफी कम फीस के अंदर इनके बारे में आप लोग जानते ही होंगे पर इन्होंने हाल ही में एक वीडियो के अंदर कहा कि मुझे एक बच्चे ने एक गाना भेजा जो हाल ही में कोई पिच्चर रिलीज होई होगी एनिमल उसका गाना है जिसमें वो बोल रहा है कि दुनिया जला देंगे कुछ भी गारा है तुमने जो तुम सबको जला दोगी यह क्या मतला हुआ अब इसी रियक्च्चन के बाद से जो हमारे खान सर हैं उन्हें काफी तादा ट्रूल भी करा जा रहा है कुछ लोग उनके सपोर्ट में हैं तो कुछ लोग उनके खिलाग भी हैं और कमेंट्स कर करवारा हैं कि खान सर आप इतने बड़े लेवल पर टीचर हैं तो आपको ये तो पता होगा ही ये एक पिच्चर का गाना है और ये सिर्फ वर्ड़्स हैं ये सिर्फ राइटर ने लिखे हैं और सिंगर ने गाएं इससे जाधा कुछ भी नहीं है ये एंटरन्टेइनिंग एंटर्टेन करा जा रहा है, सच में कोई दुनिया नहीं जला रहा, सच में कोई आपको नहीं जलाने वाला, परेशान मत हो, इतना घबराट अच्छी नहीं होती, कुछ ट्रोलर्स हैं जो उनका खानसर को ये कहना है, साथी साथ कुछ खानसर के सपोर्ट में हैं, वो भी कह र कि भी या सितारे तक कैसे पहुँच जाओ के, तुम 6000 डिगरी सेल्सियस तो उसका ताप मन हैं, जाओ निकलो सितारा लेके आओ, तो उनका कहना ये है, कि भी हर कोई ऐसे ही कुछ भी बोल देता है, कुछ भी गाना बना देता है, अब कोई खानसर को ये बात समझाए, कि खा दुनिया जला देगा, ये तो एक एंटर्टेनिंग है, ये गाना है, ये एक बच्चे का आपने बाप के प्रती प्यार है, जो दिखाया गया इस मूवी के अंदर, और जो दिखाया और जो बताया गया इस गाने के अंदर, वह ये थोड़ी है, कि दियल में कोई दुनिया बारे में कुछ भी बोल दोगे, ये तो नॉर्मल ही एक गाना है, गाने को गाने की तरह से सुनना चाहिए, हाँ बहुत अच्छा गाना है, जिसने ये गाना लिखा है, बहुत अच्छे शब्द लिखे हैं, इसने बाप बेटे के प्रती जो प्यार है, उसकी भावना को बह बिकर ये बात कई है, वैसे दोस्तों खान सर के बारे में हम सब जानती है, बहुत बड़ी पॉपुलारिटी है, इनकी एक बड़ा नाम है, एक बिग फेम है, कोविड के बाद से तो खान सर के बारे में हर जगा चल्चे ही चल्चे थे, उन्होंने खूब मदद भी करी और बच्चों को पढ़ाते हैं, काफी कम फीस भी लेते हैं, और उनके तमाम इस तरह के जो वीडियो थे, वो भी वायल होते हैं, एक ऐसा ही एक वीडियो और वायल हुआ था, जिसमें एक टीचर थी, ऑनलाइन स्टडी करवा रही थी, और बायो की क्लास चल रही थी, जिसके हार्ट के बारे में बताया जा रहा था, कि नॉर्मल हार्ट का शेप ऐसे ऐसे करके यूँ होता है, बट वो नहीं होता, क्योंकि हार्ट का शेप तो रियल में कुछ और होता है, जो गानों में बोला जाता है, दिल यूँ करके यूँ दिल बना रखा है, और ये दिल यूँ यह थोड़ी है कि आप बोलोगे कि ऐसा नहीं हो सकता भई यहाँ वो तो सब जानते हैं ऐसा नहीं हो सकता चांद आरे थोड़ी कोई तोड़ के ला सकता है इतना गहरा प्यार जब सब को बता है इतना जादा उसका celsius तापमान है तो कोई कैसे तोड़ के लिए आएगा वहां अरे भई यह बुखार आगया तो दवाई खिलाओ डॉक्टर के पास लेके जाओ यह थोड़ी यह गोली चल जाएगी तो यह तो एक गाना है गाना इंटर्टेनिंग है खांसर आप तो इतने बड़े लेवल के टीचर हैं आपको तो पता ही है किस तरह से गाने बनाये जात करते हैं चलचा के विशे ऐसे स्टूडेंट के सपोर्ट में खड़े रहते हैं कई प्रोटेस्ट होता है स्टूडेंट के सपोर्ट में पहुंच जाते हैं उनका पुर्जोर तरीके से सपोर्ट करते हैं और बहुत ही जबर्दस तरीके से पढ़ाते भी है पर एक चीज़ यह भी है जो खान सर के support में है उनका कहना यह भी है कि खान सर ने इस गाने के जो बारे में यह बात कही है न दुनिया जला देंगे यह नौर्मल ली ऐसा अपने बच्चो को पढ़ाते हुए entertaining करते हुई कही है, उन्होंने भी entertain करा है उन बच्चों का थोड़ा-सा हजी मजाप करा है, इस से दधाधा कुछ भी नहीं है, उनका कोई मकसद नहीं है कि गाने की negative प्रचार करना है, गाने का या फिल गाने के negative promotion करना है, या फिल पिच्चर को ले कर को संदे उत्पन करना है या लोगों के मन में उस गाने और उस पिचर की परती गलत भावनाय डालनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, उन्होंने ऐसा एक पार्ट था, एक बच्चे ने बेजा तो उन्होंने उस गाने को सुना, उस गाने के बारे में अपने रियक्शन दिये, कि भईया ऐसा हसी मजाख में कोई थोड़ी जला देगा, कोई दुनिया थोड़ी जला देगा, कोई किसी को मार थोड़ी देगा, तो ये एक चोटा सा उन्होंने रियक्शन था, इससे जादा कुछ भी नहीं है, जो उनके पक्ष में है, लोग उनका कहना है, विससे दोस्तों एनिमल जब से रिलीज हु उसको लेकर ट्रोलिंग हुई है, साथ ही साथ, जो रंजीत रंजन जी, जो कॉंग्रेस की पंजाब से राज्यसभा सांसाद है, उन्होंने अर्जन में ली गाना और पिचर के अंदर जो वाइलन्स दिखाया गया, उसको लेकर काफी ज़्यादा भारी मांग करी थी कि इस बैन कर दिया जाना चाहिए, और क्यों इस पिचर को सर्टिफिकेट्स दिये जाते हैं, क्यों इस तरह की पिचरों को समाज में दिखाया जा रहा है, क्योंकि ये पिचर है सही नहीं है, तो ये एज़ एंटर्टेनिंग मूवीज हैं, जिसको लेकर संधीप रेटी मांगा इसे आप एंटर्टेन लिया जाए, तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि हॉलिवुड के अंदर इससे भी बड़े बड़े लेवल और बहुत ही खतरनाक लेवल पर मूवीज को दिखाया जाता है, वाइलन्स को दिखाया जाता है, पर उस वहां की जनता जो है, वहां के लोग वो उसे अपना आदर्श नहीं मान लेते हैं, वो ये नहीं मानते हैं कि जो दिखाया जा रहा है पेच्चर के अंदर, वो मैं ही हूँ, वो मैं ही कर रहा हूँ, या मुझे अब इससे इंस्पायर होंगे, रियल में लोगों के साथ ऐसा करना है, वो उसे गुसे as a entertainment लेते है और as a entertainment लेने के बाद भूल जाते हैं, पर इंडिया के लोग यहां क्या करते हैं, वो उसको अपना अदर्श मान लेते हैं, या वो इस तरह से एक environment में आ जाते हैं, कि भई अब जैसा पिच्चर में दिखाया गया है, मुझे भी वैसा ही करना है, क्योंकि वो पिच्चर में उसके गोली मारते हैं, या आतंक मचाते हैं, यह सब चीज़े गलत हैं, तो दोस्तों आप लोगों से एक सवाल गरना चाहूंगों, कि भई खान सर जैसी personality जब गाने को लेकर इतने बड़े बोल बोल देती है, तो आप लोगों को क्या लगता है, क्या लगता है, क्या खान स आपको इस मामले में कूदना चाहिए था, या नहीं कूदना चाहिए था, जिसकी वज़े से खान सर आप काफी दाजर ट्रोल हो रहे हैं, हमें कमेंट बोक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब कर लीजे, बेल आइकन को प्रे